जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। दोस्तों, हमारे देश में ऐसे बहुत सारे चमत्कारिक मंदिर हैं जिन्हें देखकर हमें यकीन नहीं होता है। कहीं मंदिर के खंभे हवा में झूल रहे हैं तो कहीं भगवान शराब पी रहे हैं, तो कहीं पानी से दीपक जल रहे हैं। ऐसे बहुत सारे मंदिर हैं हमारे देश में जिनमें अलग-अलग चमत्कार होते हैं और समय-समय पर भगवान अपने चमत्कार दिखाते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी देवी का मंदिर जहाँ माता खुद अग्नि स्नान करती हैं। दोस्तों, सुनकर हैरानी होगी लेकिन ये सच है। ये मंदिर है ईडाणा माता मंदिर। ये चमत्कारिक मंदिर राजस्थान में स्थित है और इसे ईडाणा माता मंदिर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। दोस्तों, इस मंदिर की महिमा बहुत ही निराली है। यह स्थान उदयपुर शहर से 60 किलोमीटर दूर अरावली की पहाड़ियों में स्थित है। इस मंदिर के ऊपर कोई छत नहीं है और एकदम खुले चौक में स्थित है ये मंदिर। इस मंदिर का नाम ईडाणा उदयपुर मेवल की महारानी के नाम पर रखा गया है। यहाँ ईडाणा माता अग्नि से स्नान करती हैं। वहाँ के लोग बताते हैं कि यहाँ महीने में कम से कम 2 से 3 बार अग्नि अपने आप प्रज्वलित हो जाती है और इस अग्नि में माता की मूर्ति को छोड़कर उनका पूरा श्रृंगार और चुनरी सब कुछ जलकर स्वाहा हो जाते हैं। इस अग्नि स्नान को देखने के लिए भक्तों का मेला लगा रहता है। अगर बात करें इस अग्नि की कि ये अग्नि जलाता कौन है, तो दोस्तों यहाँ अपने आप अग्नि प्रज्वलित होती है और आज तक कोई इस बात का पता नहीं लगा पाया है कि यहाँ अग्नि अपने आप कहाँ से जलती है। इस मंदिर में भक्तों की खास आस्था है क्योंकि यहाँ मान्यता है कि लकवे से ग्रसित रोगी भी यहाँ माँ के दरबार में आकर ठीक हो जाता है। ईडाणा माता मंदिर में अग्नि स्नान का पता लगते ही आसपास के गांव से बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ लग जाती है। मंदिर के पुजारी के अनुसार ईडाणा माता पर अधिक भार होने पर माता स्वयं ज्वाला देवी का रूप धारण कर लेती हैं, धीरे धीरे विकराल रूप धारण करती हैं और इसकी लपटें 10 से 20 फीट तक पहुंच जाती हैं। इस चमत्कारिक अग्नि को स्वयं अपनी आंखों से देख चुके लोग बताते हैं कि इसकी खास बात यह है, आज तक श्रृंगार के अलावा अग्नि से किसी और चीज को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। इसे देवी का स्नान माना जाता है। इसी अग्नि स्नान के कारण यहाँ माँ का मंदिर नहीं बन पाया। ऐसी मान्यता है कि जो भक्त इस अग्नि के दर्शन करते हैं उनकी हर इच्छा पूरी होती है। जिन भक्तों की इच्छा पूरी हो जाती है या जो मनोकामना वो लेकर आते हैं वो मनोकामना पूरी हो जाती है, उसके बाद भक्त यहाँ पर आकर अपनी इच्छा पूर्ण होने पर माता को त्रिशूल चढ़ाते हैं और साथ ही जिन लोगों की संतान नहीं होती है वो दंपत्ति यहाँ झूला चढ़ाने आते हैं। खासकर इस मंदिर के प्रति लोगों का विश्वास है कि लकवा से ग्रसित रोगी माँ के दरबार में आके स्वस्थ हो जाता है।
दोस्तों, ये है ईडाणा माता का मंदिर जो मैंने आपको बताया। और अगर आप इस मंदिर के बारे में पहले से जानते हो तो कमेंट करके हमें जरूर बताइए। और साथ ही माता के लिए दोस्तों कमेंट में जय माता दी जरूर लिख दीजिए। धन्यवाद।